हेलो फ्रेंड्स, आज की चर्चा शुरू करते हैं निफ्टी के साथ। और निफ्टी के साथ चर्चा शुरू तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन मार्केट लगातार जो है मंदी होती जा रही है। सोमवार की एक अच्छी खासी तेज़ी के बाद बाज़ार जो है मंदे हो रहे हैं। तो आज इसका आकलन करेंगे। एफ I eyes का एक डेटा जो हम आज एनालिसिस करेंगे, उससे आपको एक बात समझ में आएगी कि ये डेटा अभी और मंदी की तरफ इशारा कर रहे हैं या पुल बैक की बात कर रहे हैं। तो कैसा रहेगा बाज़ार ये भी हम देखेंगे। ये आज निफ्टी ने जो गिरावट दी वो 137 पॉइंट की थी। ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि 137 पॉइंट की गिरावट है। प्रॉब्लम ये है कि आज 14,900 को भी ब्रेक करके टेस्ट करके आया है मार्केट कि नीचे कितना दम है। यानी कि बड़े प्लेयर जब ऊपर से माल बेचते हैं तो ये चेक करते हैं कि नीचे कितना पोटेंशियल है। तो उस पोटेंशियल को भी जो है बाज़ार चेक करके आया है और उसके बाद जो है एक पुल बैक हो गया। तो यहाँ पर जो अंदेशा है वो ये है कि अब जो एक्सपायरी के चार दिन बचे हैं और ये मंथली एक्सपायरी है तो इसमें काफ़ी बड़े वॉल्यूम्स होते हैं। तो बड़े प्लेयर्स जो है उन्होंने शायद मंदी की पोजीशन बना ली। और जैसी मैं चर्चा कर रहा था कि सोमवार के दिन अच्छी तेज़ी करने के बाद उन्होंने मंदी जो है बनाई, सोमवार की तेज़ी के अंदर ही उन्होंने मंदी ढूंढने की कोशिश की और वहाँ से आप देखिएगा 15,431 से आप 14,981 पे खड़े हैं, यानी कि करीबन करीबन साढ़े चार सौ पॉइंट नीचे खड़े हैं। और बैंक निफ्टी में ये आंकड़ा थोड़ा और बढ़ा है। तो ये जो बजट के बाद रैली हुई थी उसमें से कुछ रैली ऐसी थी जो कि फॉल्स रैली थी, क्योंकि जो शॉर्ट्स हैं वो ट्रैप हो गए थे। और मैंने आपको बोला भी था कि सोमवार के अंदर तो जो है धूल चटा दी बुल्स ने बियर्स की, और वहाँ पर बहुत सारे जो पोजीशंस हैं, ब्रोकर से भी हमारी बात हुई तो वो भी बता रहे थे कि कुछ ही पोजीशन शॉर्ट्स में बची हुई हैं और रिटेल इन्वेस्टर्स की काफ़ी लंबे समय से चल रही शॉर्ट पोजीशंस भी सोमवार को कवर होती हुई नजर आई। तो जैसे ही वो कवर होती हुई नजर आई तो ये साइकोलॉजिकली जो है ये बड़े प्लेयर समझते हैं कि कहाँ पर पोजीशंस रिवर्स करनी है। तो वहाँ से देखिएगा एक रिवर्स पोजीशन में उन्होंने कितना पैसा जो है बनाया अभी पहले तेजी में भी और अभी 400 पॉइंट की मंदी के अंदर भी। अब ये जो चार्ट है ये क्या इंडिकेट कर रहा है, देखिएगा चार कैंडल रेड हैं आपके पास और ये चारों रेड कैंडल जो है लगातार आ रही हैं और ये चारों कैंडल इस कंसोलिडेशन के बाद आई है, जो मैं आपके साथ चर्चा भी कर रहा था। और महीने के शुरू में मैंने आपके साथ बात की थी कि महीने के अंदर जो लास्ट वीक होगा वहाँ से एक मंदी जो है खेली जा सकती है। तो अब देखिएगा, अब लास्ट के हफ्तों में हैं हम और यहाँ पर एक मंदी खेली भी गई है। अब ये है कि मंदी आगे भी चलेगी या यहाँ से पुल बैक करेगा। देखिएगा, अगर सिंगापुर निफ्टी की बात करें तो सिंगापुर निफ्टी अभी करीबन सत्तर पॉइंट के प्रीमियम पे चल रहा है, लेकिन मुझे फिर भी ऐसा लगता है कि अब पोजीशंस जो है वो बियर्स के हाथ में आती हुई नज़र आ रही है और बियर्स ने बड़े तरीके से जो है माल बेचा है, वो मैं भी आपको वीडियो के अगले हिस्से में बताऊंगा। ये है आज के मेन कंट्रीब्यूटर्स। रिलायंस बाजी संभाल रहा है और एनबीएफसी और बैंकिंग स्पेस जो है वीक हो रहा है। तो आज निफ्टी को गिराने का जो दारोमदार है वो बैंकिंग स्टॉक्स के ऊपर ही है। आईसीआईसीआई बैंक का 28 पॉइंट का नेगेटिव कंट्रीब्यूशन, एचडीएफसी बैंक का 13.26, एसबीआई का 12.44, एक्सिस बैंक के 11.61। तो इसका मतलब जो गिरावट थी वो बैंक निफ्टी से आ रही थी ज़्यादा। अब ये रिलायंस जो है 2000 से ऊपर अपने आप को बनाए हुए लंबे समय से और क्रूड ऑयल के प्राइस जब से ऊपर है। एचयूएल जब भी मंदी होगी तो एचयूएल, नेस्ले इस तरीके के शेयर्स, आईटीसी जैसे शेयर्स और बाकी फार्मा शेयर्स जो है कुछ ना कुछ अपने जो है ताकत जरूर दिखाते हुए नजर आएंगे। टीसीएस के अंदर जो है आपको आज तेज़ी नज़र आई। इंडसइंड बैंक जो है आज बैंक निफ्टी के अंदर दो ही शेयर्स काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहे थे, एक इंडसइंड बैंक और आज दिग्गज था आईडीएफसी फर्स्ट, यानी कि आज बढ़ने वाले जो शेयर्स थे उसमें मैं ये तो नहीं कहूँगा कि वो दिग्गज वेट रखता है, लेकिन आज दिग्गज शब्द मेरे मुंह से इसलिए निकल गया कि उसने आज जिस तरीके की रैली करी वो काबिल तारीफ़ थी और मेरा पोर्टफोलियो स्टॉक है तो मेरी नज़र जो है वहाँ पर भी जो है जानी लाजमी थी। यहाँ पर देखिएगा, कंपेयर करिए निफ्टी फिफ्टी परफॉर्मेंस। निफ्टी परफॉर्मेंस यही कह रही है कि जी एडवांस डिक्लाइन रेशो आप पूरी जो है सात दिन से एक ही बात देख रहे हैं, मार्केट ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, लेकिन मार्केट ब्रेड्थ जो है वो नेगेटिव में ही काम कर रही है। आज भी देखिएगा घटने वाले जो शेयर्स हैं वो एक समय तो साढ़े बारह सौ पे पहुंच गए थे, फाइनली भी ग्यारह सौ सत्तर शेयर्स जो है नेगेटिव ही बंद हुए, जबकि सुबह सिचुएशन कुछ उल्टी थी। तो मजबूती में मंदी निकाल ली। ये निफ्टी बैंक आज का निफ्टी का दोषी, तो आज जो है कल्प्रिट कौन है वो अब देखिएगा, कल्प्रिट है निफ्टी बैंक।
745 पॉइंट की गिरावट। उससे भी ज़्यादा खास बात यह है कि गिरावट 200 पॉइंट इसके नीचे तक गई थी, तो इसके नीचे भी 200 पॉइंट से रिकवरी आई है ये, और ये लास्ट के आधे घंटे में आई है, तो जो एक डेढ़ घंटे काफ़ी नीचे माल बिका है। उसके बाद निफ्टी बैंक की जो कैंडल है वो हालांकि अभी भी आज बड़ी कैंडल है, लेकिन अभी भी जहां पर निफ्टी ने क्लोज दिया है उसके ऊपर क्लोज दिया है, यानी कि जहां पर ये रेजिस्टेंस था अभी इसके आसपास आके चेक तो किया, लेकिन वहां से तुरंत बाउंस कर गई। ये करीबन 35,300 का आंकड़ा है। अगर 35,300 अगर आपको टूटता हुआ नजर आए तो ये एक्सपायरी जो है 34,000 के आसपास भी जा सकती है नीचे की तरफ। ऊपर की तरफ जो रेजिस्टेंस पहले है वहाँ पर आप देखिएगा तो अब जो है सारे रेजिस्टेंस का काम करेंगे, क्योंकि ऊपर जिस तरीके से माल बेचा गया अब मैं उसकी चर्चा करूंगा। देखिएगा ये क्या कर रहे हैं बेचने वाले लोग। जब ऊपर तेजी हो रही थी सोमवार को, तो सोमवार को बियर्स ने कहा यार इनको बुल्स जो है मार्केट को खींचना चाह रहे हैं, इनको खींचने दो। उन्होंने अपनी बाइंग हटा ली और शाम को इंट्राडे शॉर्ट सेलर की वजह से शॉर्ट कवरिंग भी आ गई। उसके बाद अगले दिन मार्केट और ऊपर खुली और वो दिन था मंगलवार का, और ये मंगलवार के दिन देखिएगा इन्होंने ऊपर से माल बेचना शुरू किया धीरे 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 धीरे। उसके बाद बुधवार का दिन, बुधवार को भी कैंडल रेड है, धीरे धीरे माल बेचते हैं ये और शिफ्ट करके बेचते हैं। देखिएगा जब सारे शेयर्स में एक साथ सेलिंग आती है, मैं स्पेशली बैंक निफ्टी की बात कर रहा हूँ, तो इसका मतलब बाउंस आ जाएगा। लेकिन ये क्या कर रहे हैं कि धीरे धीरे कभी कोटक को बेच रहे, कभी एचडीएफसी को बेच रहे, कभी आईसीआई को बेच रहे, कभी एक्सिस को, और एक दो बैंकों को ऊपर बना के रखे हुए हैं। इसका मतलब क्या है कि ये जो प्लेयर्स हैं, बड़े प्लेयर्स, ये ऐसा नहीं है कि एकदम शॉर्ट मार दें। अगर वो एकदम शॉर्ट मारोगे तो इंडिया के जो ट्रेडर्स हैं वो इतने एक्टिव हैं कि वो शॉर्ट पोजीशन तुरंत बना लेते। तो सबसे पहले तो इन्होंने शॉर्ट सेलर को सोमवार को साफ किया, उसके बाद अपने शॉर्ट्स बनाए और मार्केट के अंदर पूरा सेंटीमेंट बाइंग का है। तो यहाँ पर देखिएगा अभी तक भी वो, वो मैं अभी आगे की बात नहीं कर रहा, आगे भी हालांकि मुझे सिमिलर ट्रेंड नज़र आ रहा है, लेकिन अभी तक भी अगर हम बात करेंगे तो उन्होंने एक अच्छी खासी जो है गिरावट ऊपरी लेवल से कर दी और जो बुल्स थे उनको वहाँ पर ऊपर लेवल पे फंसा भी लिया है। तो अब देखिएगा जो मैक्सिमम रिस्क है वो अब बुल्स के हाथ में है। अगर बुल्स को और माल थमा दिया गया बियर्स के द्वारा, क्योंकि अभी तो डिलीवरी देखिएगा ये धीरे धीरे वॉल्यूम भी बढ़ते जा रहे हैं, धीरे धीरे माल बेच रहे हैं, लेकिन उठने नहीं देते हैं। देखिए खरीदने वाला पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार शेयर का होता है, फिर भी सेलिंग जो है पाँच पाँच सौ हज़ार हज़ार शेयर करके भी इतनी ज़्यादा हो रही है ऊपर से कि पैंतीस हज़ार के बायर को माल मिल रहा है।
और सभी बायर को ऊपर से माल दिया जा रहा है छोटी छोटी क्वांटिटी में। और फिर जब ये भगाने की कोशिश करते हैं बुल्स तो वो कहते हैं आ जाओ चलो ऊपर, थोड़ा सा और ऊपर माल बेचते हैं। तो इस तरीके से माल जो है पूरे अगर दिन में अगर आप देखेंगे ट्रेडिंग पैटर्न और तो इस तरीके से जो है माल ऊपर के लेवल पे दिया जा रहा है। माल नीचे, मार्केट नीचे जाती है, जो है सेलर अपना माल बेचना छोड़ देता है, बुल्स थोड़ी देर ऊपर ले आते हैं, फिर वहाँ से फिर वो बेचना शुरू कर देते हैं, और यही चल रहा था। तो आज ऐसा क्या हुआ, क्योंकि चल रहा था अभी तक बाइंग मूवमेंट के अंदर, और कल एफ एन ओ की एक्सपायरी थी तो कल ज़्यादा तोड़ना नहीं था, क्योंकि लास्ट दिन में ऑप्शंस के प्रीमियम ज़्यादा ये बढ़ाते भी नहीं और चाहते भी कि खुद ही अपनी जेब में पैसा रख लिया जाए। अब यहाँ पर ऑप्शन के जो प्रीमियम है, स्पेशली पुट के जो प्रीमियम्स हैं, वो अचानक जो है बढ़ गए हैं। अभी हो सकता है कि अभी ये जो मामला है, क्योंकि उनके पास अगर पुट्स होंगी तो वो बहुत सस्ते सस्ते भाव की है, और अब उनके पास माल है, अगर वो माल बेचते हैं तो उन्होंने जो पुट खरीदी हैं जब मार्केट बिल्कुल टॉप में थी, तो उन्होंने जो पाँच पाँच दस दस बीस बीस पचास पचास रुपए की पुट जो खरीदी होंगी वो अब बड़ी महँगी हो रखी हैं, वो पाँच पाँच सौ सात सात सौ रुपये हो रखी हैं। तो यहाँ पर मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि बड़े प्लेयर्स ने बहुत स्मार्टली गेम जो है चेंज कर दिया। अब बैंक निफ्टी के अंदर ICICI bank, SBI, Axis bank, HDFC bank, देखिएगा चारों दिग्गज आपको माइनस में नजर आ रहे हैं, और माइनस में भी कितना, दो ने तो सेंचुरी मार दी, दो ने डबल सेंचुरी मार दी। अब ये देखिएगा कि अगर एचडीएफसी बैंक यहाँ से सौ रुपये और पेन दे देता है एक्सपायरी तक तो क्या होगा, तो अभी तो गिरना शुरू भी नहीं किया इसने। तो अगर यहाँ पे प्रेशर कुछ और बन गया, अगर यहाँ पे पाँच सात परसेंट का प्रेशर बन गया इन बड़े बैंकों में, तो फिर देखिएगा निफ्टी को संभाल पाना जो है बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि बाकी शेयर ऑलरेडी ऊपर है। बैंक निफ्टी के शेयर्स में भी देखेंगे तो बैंक ऑफ बड़ौदा चार परसेंट चला, Federal three three point five seven, S B I three point five two, Axis bank three point four, ये सब गिरने वाले हैं। P N B three point three one अच्छी तेजी हो चुकी है पी एस यू में, I C I C I bank two point nine nine percent, Bandhan bank two point two four, R B L one point one eight, H D F C bank zero point six seven, बिल्कुल मामूली सी गिरावट हुई है तब ये हाल है। Kotak Mahindra bank zero point eleven, अगर ये गिरावट H D F C bank की अगर पाँच छः परसेंट हो गई तो फिर बैंक निफ्टी नहीं संभलेगा। ये यहाँ पे सबसे बड़ा रिस्क है। तो यहाँ पे एक हेजिंग भी जो है बहुत अच्छी होती है, जो बड़े प्लेयर्स हैं वो ऐसे हेज भी करते हैं, H D F C buy bank Nifty short, right. दोनों सेम डायरेक्शन में तो नहीं चलते हैं, इनवर्स चलते हैं। इसी तरीके से पुट कॉल के साथ भी और स्ट्रेटेजी जो है बनाई जा सकती है।
अब यहाँ देखिएगा, एडवांस डिक्लाइन में बात कर चुका हूँ आपके साथ। अब ये है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के डेटा। देखिएगा कैश में क्या बाइंग की है, 118 करोड़ की बिल्कुल मामूली सी बाइंग पर आ गए हैं। इसका मतलब क्या है, इन्होंने कहा भाई साहब अब हम माल नहीं खरीदते, अभी तो खरीदना छोड़ा है और बैंक निफ्टी 700 पॉइंट गिर गया। अगर इन्होंने बेचना शुरू कर दिया तो क्या होगा, मेरी टेंशन ये है कि अगर इन्होंने बेचना शुरू कर दिया तो क्या होगा इंडिया का। और देखिएगा यहाँ पे डी आईज ने ग्यारह सौ चौहत्तर करोड़ की सेलिंग की है। तो इन्होंने बड़े स्मार्टली देखिएगा मंडे के दिन जो है माल खरीदा, उसके बाद ट्यूसडे को और कम किया, वेडनेसडे को और कम किया, थर्सडे को और कम किया, और आज तो गजब ही कर दिया, बिल्कुल ही कम कर दिया। तो अगला सोमवार का क्या होने वाला है, बाइंग आएगी या सेलिंग आएगी तो आने वाला समय बताएगा। बट ऐसा लग रहा है कि अब जो 4 दिन बचे हैं वहाँ पे सेलिंग आ सकती है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की। और डी आईज देखिएगा वो 1000 से लेके 1250 करोड़ के बीच में, और एक दिन जो है हालांकि उन्होंने पंद्रह सौ उनसठ करोड़ भी बेचा था। तो धीरे धीरे ये भी जो है सेलिंग जो है बढ़ा बढ़ाते जा रहे हैं या कांस्टेंट रखे हुए हैं। अब बात करिए इंडेक्स की। देखिएगा इंडेक्स में लगातार 3 दिन की सेलिंग के बाद आज इन्होंने बाइंग की। अब बात करते हैं 15 फरवरी से लेके 19 फरवरी के बीच में जो इंडेक्स ऑप्शंस में बाइंग की है। देखिएगा इंडेक्स ऑप्शन में लगातार बाइंग है और फिर भी बाजार गिर रहा है। तो अब नोटिस करो कि 15 फरवरी को जो मार्केट ऊपर चली, इन लोगों ने पुट खरीदी होंगी ज़्यादा। ट्यूसडे को फिर पुट खरीदी, वेडनेसडे को थोड़ी बहुत कवर की होंगी और कॉल खरीद ली होंगी, फिर सुबह के टाइम में बेच ली होंगी, फिर वो नीचे आ गई, फिर पुट खरीदी। और अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है कि आज कॉल के प्रीमियम कम हो गए थे, तो हो सकता है उन्होंने कॉल खरीदी हो, क्योंकि कॉल के प्रीमियम क्या हो गए होंगे, क्योंकि नीचे मार्केट गिरी तो कॉल सस्ती हो गई। तो अगर ये कल को मार्केट को फिर चढ़ाना शुरू करेंगे को, तो इनके कॉल के प्रीमियम फिर आ जाएंगे। बट अब यहाँ पर दोनों पार्टीज़ के बीच में झगड़ा जो है मजबूत है। मुझे पर ऐसा लगता है कि दो सिनेरियो है, या तो ये 3983 जो है अपनी और इन्होंने कॉल खरीदी है और पुट अपने पास रखी हुई है, पर अगर पुट खरीदी होती तो बेचते क्या, तो बेचते तो बेचने की फिगर आती, तो वो भी नहीं आई है, अभी भी खरीदने की है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने अभी भी जो है पुट खरीदी है, और पुट इसलिए खरीदी है क्योंकि इनको पता चल गया कि मार्केट इनके कंट्रोल में आ गई है और बीयर्स के कंट्रोल में मार्केट है। तो हो सकता है कि मार्केट के अंदर बैंक निफ्टी को 34,000 के पॉइंट तक भी इस एक्सपायरी के अंदर दिखा दें, और 34,000 के बाद अगर 34,000 भी टूट गया तो फिर आप देखिएगा 32,800 जो कि पिछला 52 वीक हाई है वहाँ तक भी लेके जा सकते हैं अगर सीवियर सेलिंग होती है तो।
ऊपर की तरफ जो अब जो लेवल्स ब्रेक हुए हैं वो अब रेजिस्टेंस का काम करते हुए नजर आएंगे। तो ऊपर का स्कोप देखिएगा, क्योंकि तीन चार दिन लगातार मार्केट ऊपर से नीचे आई है तो एक बाउंस आ सकता है टेक्निकली, मैं इस बात से मना नहीं करूंगा। तो वो सोमवार को आता है या मंगलवार को आता है, या सोमवार को पहले मार्केट नीचे जाती है और फिर दो दोपहर में एक पुल बैक करती है। बट थर्सडे तक मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि ये ऊपरी लेवल्स पे जो है बड़े अच्छे प्रॉफिट में बैठे हुए हैं, कुछ ना कुछ जो है प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। और अभी भी देखिएगा तीन सौ चार सौ पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग कर चुके हैं। अब देखिएगा स्टॉक के फ्यूचर्स में, तो स्टॉक के फ्यूचर्स में जो सेलिंग चल रही थी आज वो रुक गई। तो इसका मतलब है कि जो स्टॉक फ्यूचर्स इन्होंने सेल किए थे, ये देखिएगा वो आज कवर किए हैं। लेकिन सेल तो बहुत सारे फ्यूचर कर रखे हैं, क्या सारे कवर हो गए हैं? अभी नहीं। अगर अपने पिछले तीन दिन की भी सेल देखेंगे तो उसमें से कवर हुए हैं तीन सौ उन्नीस करोड़ के। या तो ये कैरी फॉरवर्ड होंगे या शॉर्ट्स दोबारा से बनेंगे। तो अगर ये शॉर्ट्स और बनेंगे आगे तो फिर मार्केट के अंदर एक पेन आ सकता है। तो ये जो एफ आई का स्टॉक वाला फ्यूचर का जो डेटा है पिछले तीन दिन के अंदर जो सेलिंग हुई है और आज जहाँ पर थ्री वन नाइन करोड़ की गिरावट के अंदर उन्होंने कवरिंग की है, इससे ऐसा लगता है कि जो सेलिंग है वो अभी पहले ज़्यादा हो रखी है, तो उसको या तो रिकवर करेंगे, अगर रिकवर करेंगे तो वो नीचे के लेवल पर अगर रिकवर हुए तो बाज़ार नीचे आ सकता है, या वो उसको कैरी फॉरवर्ड करेंगे। अगर कैरी फॉरवर्ड करेंगे तो फिर बाज़ार अगले महीने शायद फिर रिएक्ट करे नीचे की तरफ। और ये आपको पुट कॉल रेशियोज, तो पुट कॉल रेशियो के अंदर अगर हम बात करें तो ये जीरो पॉइंट एट सेवन देखिएगा, ये बुल्स के फेवर में है, अब तो स्ट्रॉन्गली बुलिश है और बैंक निफ्टी भी स्ट्रॉन्गली बुलिश है। इसका मतलब है कि मार्केट एक पुल बैक दे सकती है। अगर आप एफ आईज के एक्सपायरी डेटा देखें तो सोमवार को एक पुल बैक बन सकता है, क्योंकि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने जिस तरीके से सेलिंग की है और लोगों ने अभी जो हेजिंग कर रखी थी अपने नीचे, क्योंकि वो फ्यूचर प्लस करके कॉल खरीद के, सॉरी पुट खरीद के, तो वो भी अब जो है कम कर दिया। यानी कि जो मार्केट पार्टिसिपेंट्स है वो भी अब नहीं डर रहे हैं, वो कहते हैं कि पुट खरीद रखी थी उसमें पैसे आगे चलो, अब अब हल्की कर ली पोजीशंस। तो क्योंकि यहाँ पर ऐसा हो सकता है, लेकिन लास्ट वीक के अंदर जो है इससे बहुत ज़्यादा बड़ा इंडिकेशंस मिल नहीं सकता। लेकिन फिर भी जो है अब जो है बुल्स डर नहीं रहे हैं, बुल्स चाह रहे हैं कि मार्केट को ऊपर उठा देंगे, अब हमें पुट की ज़रूरत नहीं है। तो सोमवार को एक तगड़ा जो है गेम हो सकता है। और मैंने आज जैसा कि आपके साथ चर्चा की थी कि मेक और ब्रेक हो सकता है, तो आज ब्रेक हुआ है और अगर इस ब्रेक का फॉलो अप आ गया सोमवार को तो फिर आप समझिएगा कि जो वीकली एक्सपायरी है वो और वीक होगी, वो सोमवार के जो लो लेवल होंगे उसके भी नीचे जाएगी। फिर अगर सोमवार को बाज़ार जो है वीक हो जाते हैं तो फिर सोमवार के बाद आपको मंगलवार को पुल बैक मिलेगा या सोमवार को जो है सेकंड हाफ में पुल बैक मिलना चाहिए।
अगर ऐसा होता तो उसके बाद फिर बुधवार और बृहस्पतिवार के अंदर फिर दोबारा से वीकनेस बन सकती है, एक्सेप्ट कि कोई शॉर्ट कवरिंग रैली आ जाए, बट उसके चांसेस मुझे अभी हाल फिलहाल में जो है कम लग रहे हैं। तो ये था आज का एनालिसिस, इसको यहीं पर आज समाप्त करते हैं और कल एक नई वीडियो के साथ आपके साथ जो है दूसरी जो चीज़ें हैं वो शेयर करते हुए आपको नज़र आएंगे। तो अभी मैं यहाँ पर आज की का जो वीडियो समाप्त करता हूँ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.